इस वीड Hessen में हम जानेगे कि पज्जामनेंगे पंजाब निशनल बैंकक का चेक्बुक होण-व्लाइन अपिलिक कैसे करें वैसे तो चेक्बुक आप कई तरीकों से अप्लाइक कर सकते हें सबसे पहला तरीका है bank branch जो आपका home bank branch है वहां से आप form भरके checkbook को apply कर सकते हैं दूसरा ATM machine पंजाब national bank के किसी भी ATM machine से आप checkbook apply कर सकते हैं तीसरा तरीका है net banking और चोथा तरीका है mobile banking जो पंजाब national bank का pnb1 app होता है उससे तो यहां पर मैं net banking से checkbook apply करने का process आपको बता देता हूं अगर आप net banking यूज नहीं करते हैं तो मैं आपको दूसरा तरीका भी बता दूंगा तो जल्दी से मैं net banking को login कर लेता हूं इस अकाउंट का आपको checkbook issue करवाना है तो जैसे ही आप account को select कर लेंगे तो आपका bank branch का नाम और account holder name में यहां पर आ जाएगा उसके बाद checkbook पर किनका नाम आप print करवाना चाहते हैं अगर single account है मतलब किसी वैक्त का एक ही account है तो उनका ही नाम रहेगा लेकिन अगर joint account है मतल primary account holder name का ही नाम प्रिंट हो तो आपको print primary holder name के option को select कर लेना है उसके बाद number of check select करना है कि कितने page का आपको checkbook apply करना है तो select के option पे क्लिक कर देंगे तो यहां आप 20 page 50 page और 100 page का checkbook apply कर सकते हैं तो आपको अपने according यहां पर selection कर लेना है कि कितने page का आपको checkbook चाहिए उसके बा address पर आपका checkbook delivered किया जाएगा यहां पर आप scroll down करेंगे तो यहां पर checkbook का overview दिखाया जाएगा इस तरीके का आपको checkbook delivered किया जाएगा यहां पर check to confirm the address के checkbox पर click कर देना है अगर आपका address सही नहीं है तो आपको bank branch visit करके अपने address को सही करवा लेना है उसके बाद last में आपक account से registered mobile number पर एक OTP send किया गया होगा वो OTP आपको यहां पर एंटर कर देना है transaction password और OTP एंटर करने के बाद आपको submit बटन पर click कर देना है जैसे आप submit बटन पर click कर देंगे तो new checkbook का request आपका यहां पर लग जाएगा मतलब आपका checkbook apply हो जाएगा आपको यहां पर एक reference ID मिल जाएगा इस reference ID को आपको copy करके रख लेना है या फिर screenshot लेकर अपने पास रचित रख लेना है जैसे आप इस process को complete कर लेते हैं तो 7-14 दिन में इंडिया पोस्ट आपका checkbook आपके address पर delivered कर दिया जाएगा और अब मैं दूसरा तरीका आपको बता देता हूं तो दूसरा तरी 적 boost क्लिक कर दिना जैसे आप Services के option पे क्लिक कर देंगे तो यहां पर आपको चेक वाले option पे क्लिक कर दिना है जैसे अप сов आप चेक से रिलेटर यहां पर सारे options open हो जाएंगे तो हमें checkbook को apply करना है तो checkbook apply करने के लिए यहां पर एक option दिया गया है request for checkbook ताब को इस वाले option पर क्लिक कर देना है जैसे हमने request checkbook के option पर क्लिक कर दिया तो यहां पर एक error आ गया this functionality has been temporarily disabled मतलब कुछ समय के लिए यह service अभी disabled है लेकिन यह service कुछ समय बाद activate कर दिया जाएगा पतलब आप checkbook को apply कर सकते हैं तो जैसे हमने net banking से checkbook apply किया है सेम उसी तरीके से PNV1 app से हम checkbook को apply कर सकते हैं वही process होने वाला है सबसे पहले आपको अपना account slate करना है account को slate करने के बाद कितने page का आपको checkbook चाहिए वह selection कर लेना है process पे click कर देना है और app में आपको tip in enter करना है उसमें transaction password एंटर करना था इसमें tip in enter करना है जैसे आप tip in enter कर के submit पे click कर देंगे आपका checkbook apply हो जाएगा इस तरीके से आप Punjab National Bank का checkbook online apply कर सकते हैं इसके बाद भी अगर आपका कोई question है या फिर आपको कोई doubt है तो comment section में पूर सकते हैं मैं आपका help जरू करूंगा वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका धन्यवाद